Friends, welcome back to my channel artfactorypd। Friends, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ Tulip फ्लावर्स, और Tulip फ्लावर्स है क्रेप के fabric पर। सो क्रेप के fabric पर किस तरह से वर्क किया जाता है, बहुत सारी दिक्कतें आती है फ्रेंड्स। ये मत समझिएगा कि इतना इजी है जैसा हमने अभी तक किया, बिल्कुल भी वैसा नहीं है। बहुत अलग इसका एक्सपीरियंस है और बहुत अलग इसकी टेक्निक है, और इसमें एक लेयर में काम नहीं चलता। सो मैंने कितनी लेयर की है, क्या-क्या दिक्कतें मेरे सामने आई हैं और उसके बाद रिज़ल्ट क्या सामने आया है, ये आज की वीडियो में आप देखेंगे। और फ्रेंड्स, एक व्यूवर ने मुझे बोला था कि उन्हें मार्किंग भी सीखनी है, मीन्स, अ, painting करने से पहले हम किस तरह से मार्किंग करें। सो उसी से रिलेटेड आज मैंने ये वीडियो बनाई है। पूरा सूट की मार्किंग जो हम कटिंग करते हैं वो मार्किंग मैंने आपको दिखाई है आज की वीडियो में। वीडियो के लास्ट में आपको वो मार्किंग वाला पोर्शन मिलेगा। और आज मैंने, अ, बॉटम पर बिल्कुल भी नहीं किया है वर्क, मैंने किया है आज नेक पोर्शन पर। सो जो कुर्ते का नेक पोर्शन होता है वहाँ पर वर्क किया है, फर्स्ट टाइम किया है। सो ज़रूर वॉच कीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा, अलग-अलग तरह से अलग-अलग टिप्स हैं। सो चलिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और मेरे साथ बने रहिए। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आज की वीडियो कैसी है। तो चलिए जल्दी से वीडियो में घुसते हैं हम।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए मार्किंग की हुई है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगी किस तरह से हम मार्किंग करते हैं। नियॉन कलर लिया है मैंने, greenery green, green colour, sap green colour और गोल्डन येलो कलर, साथ में डीप ब्रिलियंट पर्पल कलर और वाइट कलर तो हम साथ में लेंगे ही। बाद में फ्रेंड्स मेरा थोड़ा सा जो है ना माइंड चेंज हुआ था, सो मैंने इसमें टर्कोइज ब्लू कलर भी लिया है। और देखिए मैंने वाइट कलर को फिर से थोड़ा पतला किया है क्योंकि डार्क कलर पर करने वाली हूँ तो वाइट वॉश तो इसमें देना ही पड़ेगा। सो, ये देखिए इस तरह से मैं इसके फ्लावर्स बना रही हूँ, लेकिन क्या दिक्कत आएगी अब आप देखिएगा। मैंने यहाँ ग्रीन कलर भी कर दिया है, एक साइड पर ग्रीन किया है और एक साइड पर सैप ग्रीन कलर किया है। सो, अभी आप देखिएगा इस fabric पर काम करते समय मुझे क्या प्रॉब्लम आएगी, अभी आपके सामने वो प्रॉब्लम भी आ जाएगी।
सो, इस तरह के कुछ लीव्स होते हैं जो Tulip फ्लावर्स होते हैं उनके और Tulip फ्लावर्स बनाए मैंने पहले भी हैं वीडियो और भी हैं और कुछ जो सूट सेट हैं वो मैंने पहले भी बनाए थे कस्टमर के लिए। सो, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं Tulip फ्लावर्स और बहुत इजी टेक्निक के साथ आज मैं लेकर आई हूँ। सो, अब आप देख रहे हैं ये इस तरह से मैं इसका जो है ना वर्क कर रही हूँ और ग्रीन कलर के जो है ना ये रफली लीव्स बना रही हूँ ट्विस्ट एंड टर्न्स तो ये सब मैं आपको पहले सिखा चुकी हूँ। और अब देखिए मैंने वाइट कलर में ब्रश को डिप किया, एक साइड में ग्रीनरी ग्रीन कलर और दूसरे साइड में सैप ग्रीन कलर किया। अब आप देखिएगा इसका ट्विस्ट इस तरह से मैंने ट्विस्ट करके किया है तो हाफ तो मेरी पेटल डार्क है और हाफ लाइट है। और ऐसे ही थोड़े गैप पर फिर से मैं लीफ बना रही हूँ। और अब आप देखें मैं जो आपको इफ़ेक्ट दिखा रही थी, आप जो मैंने स्टार्टिंग में लीफ बनाया था आप वो देख रहे हैं, वो दिख भी नहीं रहा है। ये जो fabric है ये कलर को एब्जॉर्ब कर रहा है, मीन्स इसमें कलर है ना हमारा जैसे जैसे ड्राई हो रहा है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाता है, चाहे वो वाइट कलर वाइट कलर ही हो चाहे वो डार्क कलर हो। सो, अब आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर मुझे कितनी दिक्कतें आई होंगी। तो देखिए मैं बार बार इसको जो है ना डबल कोट भी दे रही हूँ, लेकिन जैसे जैसे ड्राई होता है तो ये जो fabric है ये या तो ये कलर की वजह से है या फिर crape fabric में ही ये दिक्कत आती है। सो बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में आप में से कितने लोगों ने क्रेप पर वर्क ट्राई किया। लेकिन फ्रेंड्स एक बात है कि जब हमारा फाइनल वर्क हो जाता है ना, जो बिल्कुल अब इसका फाइनल रिज़ल्ट आप देखेंगे तो वो कुछ अलग रिज़ल्ट होता है, और जो हमने fabric पेंटिंग्स की है ना उससे बहुत अलग, बहुत डिफरेंट सा इसका रिज़ल्ट है, बहुत प्यारा सा। सो, इसका भी अपना एक एक्सपीरियंस है। थोड़ी दिक्कतें तो आई लेकिन काम बहुत अच्छा हो गया। तो देखिए अब बना रहे हैं हम फ्लावर्स, तो वाइट कलर को मैं अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि वाइट कलर करने के बाद ही हमारा जो है सेकंड कलर पॉपअप होगा। तो ये नियॉन पिंक कलर है और हल्का सा यहाँ गोल्डन येलो का भी टच दिया है क्योंकि नियॉन पिंक कलर के साथ ना गोल्डन येलो बहुत अच्छा सा लगता है। और जहाँ मुझे डार्क शेडिंग देनी है वहाँ मैं दूंगी हमारा deep brill purple colour. So deep brill purple colour लगने से तो बिल्कुल ऐसा ही हो जाता है जैसा कि हमारा fabric है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर भी क्या दिक्कत आएगी अब आप देखिएगा जब ड्राई हो जाएगा। और मैंने लास्ट में इसको किस तरह से हाईलाइट किया, किस तरह से डिज़ाइनिंग दी है, ये भी ज़रूर ध्यान से देखिएगा, तभी आपको पूरा वर्क आज का जो है ना समझ में आएगा।
तो इस तरह से जो पेटल्स हैं वो बनाई है और शेडिंग एंड मर्जिंग की है। तो मेरी शेडिंग की जो, की जो मर्जिंग की ब्रश है वो है ये वाली, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ और इससे मर्जिंग बहुत अच्छी होती है। लेकिन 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 इस fabric पर तो मर्जिंग करना भी बहुत मुश्किल है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर हम मर्जिंग के लिए ब्रश चलाते हैं ना तो वो हमारा fabric के अंदर कलर इतने अच्छे से चला जाता है कि वो बिल्कुल भी शो ही नहीं होता कि हमारे कपड़े पर कलर भी है। सो अब आप जैसे जैसे ये फ्लावर जो है ना ड्राई होगा ना, तब आपको समझ में आएगा कि मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा है, थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत लगी है, इसीलिए मैं वीडियो भी लेट लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, क्योंकि हर कपड़े का एक्सपीरियंस अलग होता है और हर डिज़ाइन का एक्सपीरियंस अलग होता है। सो इसीलिए मैं जो हमेशा कोशिश करती हूँ कुछ अलग चीज़ आपके लिए लेकर आऊँ और ये भी आपको सिखाना ज़रूरी था। तो हम जॉर्जेट, chiffon, सिल्क और चिनॉन इन सभी कपड़ों पर कर चुके हैं और सबसे ज़्यादा तो हम कॉटन पर कर चुके हैं। सो ये जो है fabric ये क्रेप का है और इस पर जब वर्क मैंने किया तो आप देख रहे हैं जो फर्स्ट में फ्लावर मैंने बनाया था ना वो कैसा ट्रांसपेरेंट हो गया है। इसीलिए मैंने टर्कोइज ब्लू कलर लिया है, जो इससे अपोजिट कलर होगा तो क्या पता वो दिखे। तो देखते हैं लास्ट में ये कलर दिखता है या नहीं। सो इस तरह से जो है ना मैं अब येलो के साथ इसकी शेडिंग ले रही हूँ और उसको मर्ज कर रही हूँ। मर्ज करने पर ये कपड़ा तो हमारा पी जाएगा कलर को। सो उसको किस तरह से हम हाईलाइट करेंगे। सो एक फ्लावर और मैं बना लूँ, उसके बाद मैं आपको ये भी बताती हूँ कि किस तरह से हम इसको अब हाईलाइट करेंगे, क्योंकि जब कपड़ा सारा कलर पी जाएगा तो उसको हाईलाइटिंग का जो मेथड है वो भी हमें कुछ अलग लेना होगा। सो अब देखिए वाइट कलर से मैंने आउटलाइन दी है और आउटलाइन देने के बाद अब हम क्या करेंगे वो भी ध्यान से देखिएगा। आउटलाइन को हम ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे फ्रेंड्स, इसको भी हमें मर्ज करना होगा क्योंकि ये भी मिक्स हो जाएगी हमारे fabric के अंदर। सो अब ये जो चीज़ें हैं ना ये बहुत बहुत अलग एक्सपीरियंस है, क्योंकि ऐसा मैंने नहीं देखा है। कॉटन ने भी इतना कलर एब्जॉर्ब नहीं किया था जितना इस fabric ने किया है। सो देखिए ये पैटल्स को जो हाईलाइट करने करने का जो तरीका है ना वो ये है कि आपको इस तरह से वाइट कलर की जो आउटलाइनिंग है ना उसी को अच्छे से मर्ज करना है और उसी की जो है ना शेडिंग हमें देनी है सेंटर पेटल पर। और जो अपर पेटल है वो तो डार्क ही रहेगी क्योंकि उस पेटल का तो इनर पोर्शन हमें दिख रहा है और जो ये बैक में जो तीन हमारी पेटल्स हैं इसका हमें बैक पोर्शंस दिख रहा है, तो इसको हम शेडिंग देंगे लाइट और जो बैक पेटल है उसको हम देंगे शेडिंग डार्क।
सो, अब आपको ये फ्लावर्स बहुत अच्छे से दिख रहे होंगे, लेकिन थोड़ी देर में देखिएगा ये फिर नहीं दिखेंगे। सो, इतनी सारी दिक्कतों का सामना करके ये वीडियो आज आप सभी के सामने आई है। सो, इसके एक्सपीरियंस कुछ अलग रहा है, तो आप लोगों का सीखने का एक्सपीरियंस इसका कैसा रहा है मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और इसका फाइनल रिज़ल्ट तो जो आ, मेरी अब इसके बाद वीडियो है कटिंग की, मीन्स इसमें मार्किंग की, उसके बाद मैं आपको इसका फाइनल रिज़ल्ट शो करने वाली हूँ कि कैसा रहा मेरा इसका रिज़ल्ट, मैंने किस तरह से किया। सो, ये मैं जो है ना, मैंने इसमें पिंक कलर के दो फ्लावर बनाए हैं, एक ब्लू और अब एक येलो बना रही हूँ। और बिल्कुल तरीका वही है हमारी शेडिंग एंड मर्जिंग का, बस मर्जिंग में जो येलो कलर है वो और भी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो गया। अब आप देख रहे हैं पिंक कलर्स को, जहाँ मैंने पिंक कलर किया है वहाँ से बिल्कुल fabric ही हमारा दिखने लगा है, इतना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो गया। और जिसमें मैंने ना बिल्कुल भी आज कलर को पतला नहीं किया, सिर्फ वाइट कलर को पतला किया था कि वो और जो है ना पैची लुक ना लेकर आए। और बाकी के किसी भी कलर को मैंने पतला नहीं किया है, एज इट इज़ मैं कलर को यूज़ कर रही हूँ जैसा हमारी बॉटल्स में आता है। सो, ये देखिए आउटलाइनिंग देने के बाद तो थोड़ा सा हाईलाइट होने के बाद ये अच्छा सा दिख रहा है। और जो इसका तरीका है ये भी आप समझ गए होंगे कि किस तरह से करना है। मीन्स हमें जब इसमें वाइट की जो है ना बैकग्राउंड तो देना ही देना पड़ेगा। सो अब बारी है मार्किंग की। सो उसके लिए एक हमें चौक चाहिएगा, टेलरिंग चौक और टेलरिंग टेप। सो इस तरह से मैंने ना सिंगल जो है लेयर कपड़े की उसको बिछा लिया है और उसके बाद उसको इस तरह से अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंगली हम फोल्ड करेंगे। सो मेज़रमेंट मैंने इसमें रफली ही लिया है क्योंकि ये जो kurti है ये फोर सेल है और इसीलिए मैंने इसका रफली मेज़रमेंट लिया है और नेक पोर्शन पर इसमें पेंटिंग की है। सो ये देखिए हमारा जो fabric है हमें इस तरह से बिछाना है क्योंकि मुझे सिर्फ फ्रंट लेना था, बैक नहीं लेना था, इसीलिए मैंने इसको एक बार और फोल्ड नहीं किया है। सो, इसके बाद हम लेंगे लेंथ। सो लेंथ मैंने 44 इंचेस रखी है, लेकिन बाद में मैंने इसको फिर भी दो इंच और बढ़ा के 46 इंचेस पर कर दिया था, क्योंकि 46 इंचेस के साथ साथ अगर हमें ज़्यादा लेंथ भी चाहिए होती है तो एडजस्ट हो जाती है। और इसमें 46 में हमें टू इंचेस का ना जो मार्जिन हमें वो रखना होगा और उसके साथ हमें फिर इसमें आगे वर्क करना होगा। तो देखिए ये हमारा है आर्म होल का निशान, ये कमर का और ये हिप का निशान। रफली मैंने यहाँ लगाए हैं। आपकी जितनी भी कमर हो, जितनी भी हिप हो और जितनी भी जो फ्रंट हो, उसके बाद आप उसका वन फोर्थ ले लीजिएगा और ये मार्क कर दीजिएगा। इसी तरह से ये जो नेक है, नेक की कटिंग के लिए भी तीन, साढ़े तीन inch, three and half inches का मैंने जो है ना उसकी चौड़ाई ली है, साढ़े और सात इंचेस का मैंने फ्रंट जो है ना नेक की डेप्थ ली है और उसके बाद सर्कल कर दिया है। सो इस तरह से जो हम बॉटम लेते हैं तो वो एक इंच ज़्यादा होती है हमारे हिप से। सो, अब ये देखिए ये है हमारा फाइनल रिज़ल्ट। तो मैंने जो लीव्स थे ना उन पर भी एक एक बार और आ, मैंने कलर किया है, एक शेड जो लेयर है और दी है और वाइट कलर से आउटलाइन दी है। सो यहाँ पर हमें जो वाइट कलर है उसका ही ज़्यादा यूज़ करना होगा। ये रिज़ल्ट मेरे सामने आया है, आप लोगों के सामने क्या कुछ रिज़ल्ट रहा है सो मुझे बताइएगा, क्योंकि आप लोगों ने वीडियो ध्यान से देखी है तो एक एक स्टेप भी ध्यान से देखा होगा, सीखा होगा। सो, अब देखिए आपको जो भी वीडियो देखनी है fabric painting से रिलेटेड तो राइट साइड में क्लिक कीजिएगा और येलो सूट की वीडियो देखनी है तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिएगा।